नमस्कार दोस्तों, हाजिर हूँ मैं शिवम गुप्ता एक इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर आपके सामने। आज मैं एक इलेक्ट्रॉनिक शोरूम में खड़ा हूँ और आज मेरे बगल में देख रहे हैं एक आ, मैंने एलजी का एक फ्रिज ले रखा है। आज मैं इसका रिव्यू करूँगा। आज जो मैंने फ्रिज लिया हुआ है वो ना तो लो बजट का है ना ही हाई बजट का है। ये एक refrigerator आपका मीडियम बजट का है, जो एक मीडियम फैमिली रिकमेंड करती है कि मुझे एक मीडियम फ्रिज लेना है। जब आप दुकान पे जाते हैं कोई refrigerator परचेज करने के लिए तो आपके माइंड सेट करके जाते हैं कि मेरा जो refrigerator होना चाहिए उसमें सब कुछ हो जो आप सोच रहे हैं, क्या क्या होना चाहिए। कभी आप देखते हैं कि आप दुकान पे गए और दुकानदार ने आपको जो रिकमेंड कर दिया फोर्सली ये ले जाइए बहुत अच्छा है, आपको जानकारी नहीं थी, आपने कहा हाँ अगर दुकानदार बोल रहा अच्छा तो अच्छा ही होगा, आप उसको ले गए। आपको भी पूरी जानकारी होनी चाहिए। मैंने इस वीडियो में सारी जानकारी के साथ आपको ये वीडियो बना रहा हूं, इसमें मैं सब कुछ बताऊंगा इस फ्रिज के रखरखाव के बारे में, कैसे इसका रखरखाव किया जाता है, इस फ्रिज में क्या क्या फीचर्स हैं और इस फ्रिज में क्या आपको जरूरी बातें जिसका आपको बहुत जरूरी ध्यान रखना है उसके बारे में चर्चा करेंगे। क्या पांच छह ऐसी क्या बातें होती हैं इनका मुझे बहुत ध्यान रखना होता है। सबसे पहली बात होती है कि फ्रिज की इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन क्या है, वो कितने वाट की है, वो इन्वर्टर से चलेगी या नहीं चलेगी, वो डिजाइनर है या नॉन डिजाइनर है, उसकी स्टार रेटिंग क्या है और उसकी प्राइस वैल्यू क्या है और ब्रांड कौन सा है, वो नॉर्मल है या डिजाइनर है, वो वायर सेल्फ में है या टफन ग्लास में है। ये बहुत सी ऐसी जानकारी होती है जो शायद आपको नहीं पता होगी और आप फ्रिज ले आते हैं। ये सारी बातें इस वीडियो में जानते हैं। वीडियो हो सकता है थोड़ा लंबा हो, लेकिन आप उसको एंड तक देखें, आपके लिए पूरा जानकारी वाला वीडियो है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल Info Right Now में। तो चलिए देखते हैं, एक मैंने फ्रिज ले रखा है, आपका एलजी कंपनी का है। सबसे पहले इसकी ब्रांडिंग की बात करते हैं। एलजी जो प्रोडक्ट इसका यूज कर रहा होगा वो जानता है एलजी कितना बड़ा प्रोडक्ट है, इतना बड़ा ब्रांड है, भारत में सबसे अच्छी मार्केट है एलजी की। और जिसके घर में एलजी का प्रोडक्ट होगा वो जानता होगा इसकी लाइफ कितनी है, सबसे बड़ी लाइफ होती है एलजी की, सबसे अच्छा सबसे अच्छा ब्रांड है। और सबसे पहले हम ऊपर दे रखा है ये टेन ईयर की पावरफुल warranty के साथ है। अगर warranty की हम बात करें तो दस साल इसकी compressor की warranty है और एक साल इसकी पूरी फ्रिज की warranty है। फ्रिज में क्या क्या warranty में आता है, फ्रिज में मैं जब मैं इसको खोलूंगा तब मैं बताऊंगा। जो कुछ refrigerator होते हैं जिसमें फाइव ईयर की warranty होती है, लेकिन मोस्टली अब जो एलजी के refrigerator आ रहे हैं उनमें टेन ईयर की warranty है। जिसमें फाइव ईयर की warranty होगी वो यहाँ पर बिल्कुल भी शो नहीं होती है, और जो टेन ईयर की warranty होगी वो इस जो आपकी लिखी हुई है टेन ईयर warranty आप देख सकते हैं। इसके बाद ये Smart inverter compressor, यानी कि इन्वर्टर से भी वर्क करेगी। अब तो इन्वर्टर से हर प्रोडक्ट आ गए हैं, आपकी एसी भी इन्वर्टर से आ गई है, तो इन्वर्टर वाला प्रेफर करिए। आपके घर में इन्वर्टर होगा तो इन्वर्टर से भी आपको अच्छी तरीके से कूल करेगी। उसके बाद आप ये देखिए स्टार रेटिंग, मोस्टली कंपनी 5 स्टार तक रेटिंग देती है और जो मैंने इस समय फ्रिज आपके लिए ले रखा है जो वो 4 स्टार का है। 3 star, 2 star and 1 star के भी फ्रिज आते हैं, लेकिन इस समय मैंने 4 स्टार का फ्रिज रखा, आप देख सकते हैं। और इसमें लिखा हुआ है मोर स्टार मोर सेविंग, यानी कि जितने ज़्यादा स्टार होंगे उतनी ज़्यादा लाइट की आपकी बचत होगी। उसके बाद पावर सेविंग गाइड है, यानी नीचे देखिए लिखा हुआ है इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन। ये जरूरी बात है, कृपया इसको ध्यान से सुने। ये लिखा है 164 यूनिट, ये यूनिट होते हैं, इसके आगे यूनिट लिखा है यूनिट पर ईयर, यानी कि 164 यूनिट आपका एक साल में ये निकालेगी। अब यूनिट के बारे में थोड़ी सी जानकारी मैं देना चाहता हूं कि एक यूनिट लगभग आपके जो ग्रामीण क्षेत्र में वहां पे 5 से 6 रुपए में काउंट होता है और शहरी क्षेत्र में 6 से 7 रुपए में काउंट होता है। तो अगर 164 इंटू 5 करेंगे तो लगभग 840 रुपए के आसपास ये लाइट करेगा। आप काउंट करके अपने हिसाब से देख सकते हैं, जो जितने रुपए का आपका यूनिट हो उस हिसाब से इसको काउंट कर सकते हैं। ये 364 डेज और 24 आवर्स जब इसको चलाएंगे तब इतनी लाइट ये आपका खपत करेगा। तो ये यूनिट का बहुत ध्यान रखते हैं। अगर ये स्टार 3 होता तो यूनिट ज्यादा लेता, अगर 2 स्टार होता तो और 200 के प्लस यूनिट होते, 1 स्टार में लगभग 300 यूनिट होते। तो आप रिकमेंड करिए कि मोर स्टार वाली फ्रिज आप, मतलब जिसमें 4 स्टार या 3 स्टार का भी कर सकते हैं या 5 स्टार, तो सबसे बेहतर है, वो लाइट की आपकी बचत करेगा। उसके बाद नीचे देखिए, आपको फ्रिज लेते समय मॉडल का भी पूरी जानकारी होनी चाहिए, हम किस मॉडल का फ्रिज ले सकते हैं। तो उससे आप, आप मॉडल का अगर आपको पता होगा तो आप उसके रेट देख सकते हैं मार्केट में कि भैया मुझे ए, ए एस पी एक्स का चाहिए, तो आप देख सकते हैं ए एस पी एक्स यहाँ लिखा, हाँ यही है, क्योंकि एक फ्रिज में बहुत मॉडल आते हैं, आपको वो यही बिल्कुल सेम डिजाइनर के देके किसी भी कंपनी का फ्रिज दे देगा और आप कहेंगे हम तो सस्ता ले आए, लेकिन आप सस्ता नहीं लाए, उसमें बहुत से मॉडल होते हैं, आपको नहीं जानकारी है। आप सीधे देखिए यहाँ पर मॉडल और ईयर कौन सा है। अगर आपको एक साल पुराना दे दिया उसने तो सस्ता दे दिया, तब भी आपके लिए अच्छा नहीं है। आप ईयर देखिए, हमें लेटेस्ट का चाहिए और मुझे A S P X model चाहिए। अगर मुझे यही मॉडल लेना है तो अगर किसी दूसरी दुकान में जाएंगे तो हम यही मॉडल देखेंगे। तीसरी बात, लीटर यहाँ लिखे होते हैं, ये, ये 190 लीटर का है, ठीक है। ये स्टोरेज लीटर होते हैं, ये ग्रास वैल्यू होती है, ठीक है। तो ये ग्रास वैल्यू को 190 लीटर के हिसाब से इसको देखेंगे, ये 190 लीटर का है, इतना इसमें स्टोर कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद ये बिना stabiliser, without work, without stabiliser, यानी कि इसमें स्टेबलाइजर की रिक्वायर्ड नहीं है, आपको स्टेबलाइजर नहीं रखना है और ये विदाउट स्टेबलाइजर चलेगा। अगर आपके घर में स्टेबलाइजर लगा है 5 किलो वाट का या 2 किलो वाट का, तो, तो बहुत अच्छी बेहतर बात है, क्योंकि अपनी सुरक्षा, लेकिन ये विदाउट स्टेबलाइजर भी वर्क करेगा। उसके बाद ये 90 वोल्टेज से लेकर 310 वोल्टेज तक ऑटो कट सिस्टम है, यानी कि आपके घर में 90 वोल्टेज तो बहुत ही कम हो। एलजी दे सकता है। एलजी एक लौता ब्रांड है जो 90 वोल्टेज पे आपको फ्रिज दे रहा है। <laughs> बहुत बेहतर है। अगर 90 वोल्टेज आ रहे हैं आपके, अगर जो 90 वोल्टेज ऑटो कट सिस्टम होता है, अगर इससे लाइट आपकी 89 वोल्टेज हुई तो अपने आप कट लग के फ्रिज बंद हो जाएगा। और मैक्सिमम 310 वोल्टेज, यानी कि जो नहीं तो बहुत लाइट आ गई, हाई वोल्टेज आ गई, मेरी फ्रिज फूक गई, तो वो सिस्टम नहीं है। 310 वोल्टेज तक आपकी फ्रिज चलेगी, भले ही आपके मोहल्ले में फ्रिज बंद हो जाए। अगर आपके घर में 90 से 310 वोल्टेज तो आपकी फ्रिज ज़रूर चलेगी। और 311 वोल्टेज होते ही अपने आप कट लग जाएगा, फ्रिज बिल्कुल भी नहीं फूकेगी, अपना बंद बंद हो जाएगी। फिर जैसे वोल्टेज कवर होंगे तो दोबारा ऑन हो जाएगी। चलिए इसको खोलते हैं, हैंडल है, बढ़िया डिजाइनर फ्रिज है, ठीक है। मार्केट में विदाउट डिजाइनर स्टील पॉलिश की भी फ्रिज अवेलेबल है, तो जैसा आपके पास प्राइस हो उसके हिसाब से देख सकते हैं। सबसे पहले इसके फ्रीजर की बात करते हैं। ये फ्रीजर है इसका, तो ये फ्रीजर है, इसमें आप बर्फ जमाएँगे, ठीक है, आइस जमाएँगे। ये नीचे ट्रे लगी हुई है, इसमें आप कुछ कोई सामान रख देंगे। इसमें ऊपर से जब जिसमें ज्यादा आइस अपना स्टोर हो जाती है तो ये ये देखिए ये लगा हुआ है यहाँ पे, आप ये चीज देख लीजिए। सबसे पहले आप किस तरीके से गर्मी में और आपका जो मानसून होता है समर और विंटर में किस तरीके से उसको सेट करेंगे, वो आप आराम से पॉइंट के हिसाब से देख सकते हैं। सब कुछ लिखा भी है इसमें, उसके हिसाब से कर सकते हैं। आप फर्स्ट से सेकंड तब चलाएँगे जब आप विंटर का सीजन चलेगा, थर्ड से फोर्थ जब आप चलाएँगे जब आपका मानसून का होगा, और इस समय गर्मी चल रही है तो आप बिल्कुल टॉप पे चला लीजिए, यानी कि गर्मी का सीजन है। बीच वाली बटन डिफ्रॉस्ट होती है, जब ज़्यादा इसमें बर्फ जम जाती है तो बीच वाली बटन को प्रेस कर देंगे तो जो भी आपकी आइस होगी अंदर वो नीचे सब हीट होके निकल जाएगी। जो पूरा कहाँ जमा होगा पानी नीचे जाएगा, वो भी हीट होके खत्म हो जाएगा, वो भी मैं बताऊंगा। तो ठीक है, इसमें ये पाइप, ये जो लाइंस देख रहे हैं, थोड़ा हम नज़दीक से दिखाना चाहते हैं, जो compressor में, जो हमारे फ्रीजर में लाइन होती है, इससे हमारी compressor की जो गैस होती है वो इसमें आती है, फिर इसके बाद सीधे compressor में जाती है, फिर इसमें आती है, जो साइकिल होती है वो चलती रहती है, वही इसमें ठंडक बनाती है। तो इसमें ये बात, जो गैस, जो हमारी बर्फ की मोटी सी लेयर जम जाती है, तो हम क्या करते हैं, कभी किसी धारदार कोई चाकू हुआ या कोई किसी धारदार से इसको हम चम्मच वगैरह से इसको खरोच देते हैं, तो ये मुझे बिल्कुल भी नहीं करना। कोई भी धारदार जो हमारे हथियार है, जो औजार है, उनका प्रयोग बिल्कुल भी नहीं करना है। इससे ये अगर धोखे से भी इसमें लग गया तो ये खराब हो सकती है। तो ये जो, जो साइकिल बनी रहती, कभी कभार हम देखते हैं कि हम, हम जो सर्दियों में फ्रिज बंद कर देते हैं, बिल्कुल भी नहीं करना है। हमको फ्रिज तीन सौ पैंसठ दिन चौबीस घंटे चलाना है। अगर सर्दियों में बंद कर देंगे तो ये गैस की कूलिंग की प्रॉब्लम हो जाती है। इसका साइकिल हमेशा चालू रखना चाहिए, इसलिए हमको फ्रिज सर्दियों में भी ऑन रखनी चाहिए। तो ये चीज का बहुत ध्यान रखना है। और इसमें कोई भी आप गर्म सामान नहीं रख, गर्म कोई खाने की चीज नहीं डायरेक्ट रख देंगे। कुछ लोग होते हैं डायरेक्ट ठंडा करने के लिए गर्म सीधे इसमें रख देते हैं, कोई गर्म प्लेट में आपका खीर हुआ रख दिया डायरेक्ट, उससे भी compressor में प्रॉब्लम आ जाती है। तो और दूसरी सबसे बड़ी बात है, इसमें आपको कांच के और स्टील के बर्तन बिल्कुल भी नहीं रखने। आपको अगर बर्फ जम, आइस जमानी है अब तो इसमें आप प्लास्टिक के और एल्युमिनियम के कटोरे में ही आइस को आइस रखिए इसमें, आइस को जमाइए तो ज़्यादा बेहतर होगा। आप बिल्कुल भी स्टील और कांच के बर्तन ना यूज़ करें। टफन ग्लास अच्छा है, इसमें आप 20 से 30 किलो तक आराम से रख सकते हैं, आराम से, क्योंकि एलजी कंपनी का बेटर है। नीचे आपका बकेट दिया हो, इसमें आप फ्रूट एंड वेजिटेबल वगैरह रख सकते हैं, आइस प्लेट है, ठीक है। इसके बाद ये अपना एग एंड एक प्लेट वगैरह दे रखी है इसमें। और यहाँ पर आप एक लीटर की बोतल लगाएँगे, दो लीटर की बिल्कुल भी नहीं लगाएँगे। जो दो लीटर की पानी की बोतल है उसको अंदर रखेंगे, क्योंकि मोस्टली देखा होगा ये जिससे कि आपने यहाँ पे दो लीटर की बोतल लगा दी और ये फ्रिज को बार बार ऐसे खोलने से, बार बार ऐसे खोलने से इस पर लोड पड़ता है, तो मोस्टली लोगों की ये टूट जाती है। मैंने देखा है कई दुकानों पे ये लोग लेने जाते हैं कि मेरे ये टूट गया, नीचे से वो टूट गई, तो इस पर एक लीटर की बोतल रखेंगे, बार बार नहीं खोलेंगे तो बिल्कुल भी नहीं टूटेगा। अब ठीक है, इसको थोड़ा पीछे से देख लेते हैं, मैं घुमा रहा हूँ उसको। ये ये compressor गैस पाइपलाइन है, ठीक है, जाली। ये मोस्टली ये कई फ्रिज में अंदर भी आती है, जैसे हायर और सैमसंग के फ्रिज हुए उसमें ये अंदर दे रखती है, लेकिन हमको ये बाहर जो जाली दे रखती है इसी को प्रेफर करना है, क्योंकि ये जब इसमें गैस बार बार जाती है तो ये हीट हो जाती है, अंदर रहने से हीट अंदर अंदर हीट हो जाएगी आपकी फ्रिज। तो जब ये बाहर रहती है उसमें बाहर हवा लगती है, तो हवा लगने से तो ये ठंडा होता रहता है। इसीलिए कहते हैं फ्रिज वहां रखिए जहां थोड़ा बहुत हवा आती हो, और इसको दीवार से थोड़ा दूर रखा जाता है, बिल्कुल एकदम दीवार से सटा के नहीं रखना, क्योंकि इसको हीट होने से इसको थोड़ा हवा चाहिए ठंडा करने के लिए, तो दीवार से थोड़ा दूर रखेंगे। नीचे compressor है, ये नीचे जो देख रहे हैं थोड़ा ये प्लास्टिक का बना हुआ है बकेट टाइप का, इसमें जो compressor का जो हीट होके जो पानी निकलता है वो इसमें आ जाता है, बाहर नहीं फैलता। चलिए नीचे हम आपको compressor दिखाते हैं। नीचे जो ब्लैक कलर का देख रहे हैं ये compressor, ये फ्रिज का हार्ट बोला जाता है, सारा बार किसी का होता है। और साइड में देख रहे हैं ये जो इन्वर्टर वाली फ्रिज होती है उसमें पीसीबी लगी होती है, जो नॉन इन्वर्टर refrigerator होते हैं उसमें पीसीबी नहीं होती है, लेकिन इन्वर्टर वाली में ये लगा हुआ है, पीसीबी है, इसका भी वर्क रहता है। चलिए इसका देख लेते हैं सर्विस वगैरह क्या है, उसके प्राइस वगैरह क्या है। ये इसकी टोल फ्री नंबर है, दो टोल फ्री नंबर दे रखे हैं। इस पर आपको ट्वेंटी फोर आवर्स ऑन है, twenty four into seven hours. इस पर आपको चौबीस से अड़तालीस घंटे में सर्विस अवेलेबल हो जाएगी। और ये जो एलजी की फ्रिज रहती है, बहुत जरूरी बात मैं आपको बता रहा हूँ, जो एलजी के फ्रिज है इसमें गैस रिफिल का चार्ज नहीं मांगा जाता, कंपनी नहीं लेती है। अगर टेक्नीशियन आपसे गैस रिफिल का चार्ज ले रहा है तो उसकी कंप्लेन आप टोल फ्री नंबर पे करेंगे और उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। तो इसकी सर्विस भी अच्छी है, बहुत अच्छी सर्विस है, और मैं रिकमेंड करूंगा इस फ्रिज को। जैसा आपका प्राइस हो, आप three star, two star, five star तक फ्रिज ले सकते हैं, मार्केट में सब अवेलेबल है। और इस फ्रिज की प्राइस सोलह हजार पाँच सौ से लेकर सत्रह हजार तक इसकी प्राइस है, मार्केट में मिल जाएगा। तो मैंने इस वीडियो में आपको सारी जानकारी देने की पूरी कोशिश की, कोई भी आपको जानकारी ऐसी नहीं दी कोई छूटी ना हो, सारी जानकारी दे दी है। ऐसे ही आपका प्यार और साथ मिलता रहे। Thanks for watching, जय हिंद।